नमस्कार दोस्तों, मैं rahul mishra और मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल DCA में। उम्मीद करता हूं मैं लाइव हूं, मेरी आवाज जो है वो आप सभी तक पहुंच पा रही है। कैसे हैं आप सभी? वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। सुबह के पांच बज चुके हैं, हाँ पांच बज गए हैं, फटाफट से आ जाइए, आपके करंट अफेयर्स आप सभी के सामने हाजिर हैं। तारीख है अट्ठाईस जून और आज के करंट अफेयर्स आप सभी के सामने हैं। अच्छा, ये एक थंबनेल कैसा लग रहा है? एक क्वेश्चन यहाँ पे लगा हुआ है और मतलब ये सजेशन था आप में से ही किसी का कि एक क्वेश्चन आप लगा दिया करिए ताकि लोग देख सकें कि आज आपने क्या पढ़ाया है। तो मुझे लगा कि एक ठीक ठाक क्वेश्चन यहाँ पे लगा दिया जाए। और ये फॉन्ट वॉन्ट जो है ये कैसा लग रहा है आपको? सही लग रहा है? ठीक है, अच्छा नहीं लगेगा तो बता देना, फिर बदल देंगे। ठीक है, चलिए देख लेते हैं आज के हमारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स क्या है। reasoning by rahul mishra के नाम से टेलीग्राम ग्रुप है, उसे आपको ज्वाइन रखना है अगर आपको मेरे साथ बने रहना है। नहीं बने रहना है तो फिर वजह बता दीजिए कि क्यों नहीं बने रहना है। फिलहाल इस ग्रुप में आपको मेरी सभी क्लासेस की इंफॉर्मेशन मिलती रहेगी। इसके अलावा कभी-कभी हम लोग आपस में बातचीत भी करते रहेंगे। pdf जो भी है, है करंट अफेयर्स की, वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में एक DCA ऐप है, कौन सा ऐप है उसका लिंक दिया गया है वीडियो के, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक दिया गया है DCA ऐप का, आप उसे डाउनलोड कर लीजिए, वहां पर आपको सारी pdf मिल जाएंगी। कल एनके ने बोला कि सर सारी pdf प्रोवाइड करा दीजिए, तो हम कोशिश करेंगे कि दो या तीन दिन में आपको जितनी भी पुरानी pdf है उन सब का फोल्डर बना करके आपको प्रोवाइड करा दी जाए। ठीक है, क्योंकि आपको फिर बार बार ड्राइव लिंक पे नहीं जाना पड़ेगा, आपको एक जगह पे सारी pdf वहां पर मिल जाएगी। आइए देखते हैं आज के हमारे हेडलाइंस क्या है, लेकिन उससे पहले संपूर्ण रीजनिंग बैच आप में से बहुत सारे लोगों ने ज्वाइन नहीं किया है, हाँ तुमने भी ज्वाइन नहीं किया है, ज्वाइन कर लो। ये बैच आपको लेके जाएगा रीजनिंग की एक बढ़िया यात्रा पर, जहां पर हम मिल बैठेंगे, हम आप, आप और बहुत सारी बातें करेंगे, बहुत सारी पढ़ाई करेंगे, बहुत सारा अच्छा अच्छा कुछ नया सीखने की कोशिश करेंगे। तो ये ए टू जेड बैच है, अगर आप में से कोई बैच नहीं लेना चाहता है तो वो रिकमेंड कर सकता है किसी और को, जहां पर आप ए से लेकर जेड तक की पूरी रीजनिंग कंप्लीट करेंगे मेरे साथ। ये बैच अगस्त के लास्ट वीक में समाप्त हो जाएगा। हर हाल में मैं कोशिश करूंगा कि अगस्त के लास्ट वीक में पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाए। बाई चांस सितंबर फर्स्ट वीक तक जा सकता है, लेकिन इससे ज्यादा ये बैच लंबा नहीं जाएगा। इस बैच के लिए आप रेलवे का एक तैयारी कर रहे हो, एसएससी की तैयारी कर रहे हो, इवन बैंक प्री लेवल तक की तैयारी कर रहे हो, तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। ये बैच कंप्लीट रीजनिंग बैच है जो एनआरएसीटी को लेकर के डिजाइन किया गया है। बैच की मात्र कीमत मात्र तीन सौ रुपए है, आज भी है, कल भी रहेगी और हमेशा इस बैच की कीमत तीन सौ रुपए ही रहेगी। इसके अलावा इसमें कोई चेंजमेंट नहीं होने वाला है। कल कोई कह रहा था सर आपका बैच महंगा बहुत है, मेरे आंसू आ गए। आइए बात करते हैं। सत्ताईस जून को मनाया गया अंतरराष्ट्रीय एमएसएमई दिवस। नवजीत ढिल्लो ने कोसानोव मेमोरियल दो हज़ार बाईस एथलेटिक मीट में स्वर्ण पदक जीता। मध्य प्रदेश ने जीता पहला रणजी ट्रॉफी खिताब। उत्तराखंड में पहली बार मिली दुर्लभ मांसाहारी पौधों की प्रजाति। भारतीय ओलंपिक संघ के कार्यवाहक अध्यक्ष के रूप में नामित हुए अनिल खन्ना। और टाटा पावर सोलर ने भारत की सबसे बड़ी फ्लोटिंग सौर परियोजना का परिचालन शुरू किया। एस एम कृष्णा, नारायण मूर्ति और प्रकाश पादुकोण को केम्पेगौड़ा अंतरराष्ट्रीय पुरस्कार मिलेगा। प्रधानमंत्री मोदी ने वाणिज्य भवन और निर्यात पोर्टल का उद्घाटन किया।
जीई स्टीम पावर ने भेल के साथ परमाणु भाप टरबाइन के लिए बारह सौ अट्ठासी करोड़ रुपए का करार किया। राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण ने 14 से 17 जुलाई तक अपनी पहली ओपन टू ऑल हैकाथन श्रृंखला की मेजबानी करी, करेगा। और पी उदय कुमार ने राष्ट्रीय लघु उद्योग निगम लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में कार्यभार ग्रहण किया है। यूँ ही हर कदम पर मत लड़खड़ाओ, कामयाबी पानी है तो संभल जाओ, मत शोर करो अपने प्रयासों का, खामोशी से अपनी ज़िंदगी बदल जाओ। बहुत प्यारी सी लाइनें हैं। अक्सर हम क्या करते हैं कि जब भी हम पढ़ाई कर रहे होते हैं, मैंने ऐसे देखा है बहुत सारे स्टूडेंट ऐसा करते हैं, क्योंकि मैं पढ़ाई की ही बात करूँगा क्योंकि हम आपको पढ़ा रहे हैं, आप पढ़ रहे हैं, तो यहाँ पर मैं आपको यह समझाना चाहता हूँ कि आप में से कई लोग ऐसा करते होंगे या जिनके मन में यह ख्याल आता होगा कि जब वो पढ़ रहे हैं तो उन्हें कोई ना कोई देखे, उसको अप्रिशिएट करे कि अरे वाह आज तो तुम आठ घंटे पढ़े, अरे वाह आज तो तुम बारह घंटे पढ़े। कुछ लोग दिखावा करने के लिए छत पे पढ़ने चले जाते हैं, समझ रहे हैं ना, मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूं। कुछ लोगों के अंदर कभी-कभी ऐसी फीलिंग आती है कि वो कितना पढ़ रहे हैं उसका शो ऑफ करने की फीलिंग आती है कि चलो मैं इसका शो ऑफ करता हूं, देखो मैं कितना पढ़ रहा हूं। यकीन मानिए आपको इससे कोई हासिल, कुछ भी हासिल नहीं होने वाला। इवन आपके मन में डिस्ट्रैक्शन ही आएगा। पढ़ाई जब आप करें इतनी खामोशी से करें कि शायद किसी को पता ही ना चले कि आप पढ़ रहे हैं, किसी को बताने की जरूरत नहीं है। जब आपका परिणाम आएगा तो वो आपको फायदा पहुंचाएगा। पेपर अच्छा हुआ है देन किसी को बताने की जरूरत नहीं कि बहुत अच्छा हुआ। पेपर में आपने सौ में सौ अटेम्प्ट करे, कोई जरूरत नहीं है बताने की, ना कोई सुनने जा रहा है। घर वालों की बात अलग है, बाहर शोर मचाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर बाई चांस आपका सिलेक्शन नहीं हुआ तो वो लोग मजाक उड़ाएँगे। और अगर आप ये कह देंगे पेपर पूछे कि कैसा हुआ, ठीक हुआ, हो गया, कर लिया, ठीक ठाक हुआ, जैसा पढ़ा था वैसा करके आ गए। पढ़ाई का भी शोर मचाने की जरूरत नहीं है कि नहीं मैं बारह घंटे पढ़ता हूं, मैं आठ घंटे पढ़ता हूं, मैं बारह घंटे, अरे मैं तुमसे ज्यादा पढ़ाकू हूं, कोई फायदा नहीं। ये सब छोटी छोटी लड़ाइयों में आपका डिस्ट्रैक्शन होगा और आपकी बहुत एनर्जी वेस्ट होगी। तो इसको संभाल के रखिए, इस पूरी ऊर्जा को फोकस होकर के सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई पर लगाइए। दो घंटे में आप कितना पढ़ते हैं वो आपका दिल ही जानता है, वो आप ही अच्छी तरीके से जानते हैं कि दो घंटे अगर आप किताब लिए बैठे हैं तो वाकई में आप कितना पढ़ रहे हैं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब मैं करंट अफेयर्स पढ़ा रहा हूं तो आप कितना ध्यान से पढ़ रहे हैं ये आपका ही दिल ही जानता है, मेरा दिल नहीं जानता है। आइए कर लेते हैं प्रीवियस डे रिवीजन, यानी कि कल हमने क्या पढ़ा था। अंतर्राष्ट्रीय नाविक दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय नाविक दिवस प्रतिवर्ष पच्चीस जून को मनाया जाता है। अत्याचार के शिकार लोगों के समर्थन में अंतर्राष्ट्रीय दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? ये आपका छब्बीस जून को मनाते हैं। जून 2022 को यूरोपीय संसद ने निम्न में से किस देश को यूरोपीय संघ के उम्मीदवार का दर्जा दिया है? इन तीनों को ही दिया है। कौन? यूक्रेन, मोल्दोवा और जॉर्जिया। नई दिल्ली में आयोजित एशियन ट्रैक साइकिलिंग चैंपियनशिप 2022 में साइकिलिस्ट रोनाल्डो सिंह ने कौन सा पदक जीता है? इन्होंने गोल्ड मेडल, इन्होंने सिल्वर मेडल जीतकर यहाँ पर इतिहास रच दिया है। कौन सा मेडल जीता था? सिल्वर मेडल जीतकर इन्होंने इतिहास रचा। अभी तक कोई भी व्यक्ति ऐसा कारनामा नहीं कर पाया है। नीति आयोग के नए सीईओ कौन बनाए गए हैं? नीति आयोग के नए सीईओ में बनाए गए हैं परमेश्वर अय्यर। परमेश्वर अय्यर जो है वो नीति आयोग के नए सीईओ के रूप में नामित किए गए हैं। जहाज जनहित हथियार प्रणाली V L S R S M का सफल परीक्षण कहां से किया गया? उड़ीसा के चांदीपुर से।
खुफिया ब्यूरो का नया प्रमुख किसे बनाया गया है? तपन डेका जो है वो आईबी इंटेलिजेंस ब्यूरो के नए प्रमुख बनाए गए। और कई लोग आपको आज ये पढ़ाएंगे, आज के करंट अफेयर्स में आपको ये पढ़ाएंगे, मैं कल आपको पढ़ा चुका हूं। मैं हमेशा अपडेट करंट अफेयर्स रखता हूं, अभी काफी रात में रिकॉर्ड कर रहा हूं मैं ये। हाल ही में गोल्डन अचीवमेंट रिवॉर्ड 2021 में किसे सम्मानित किया गया है? तो गोल्डन अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है विजय अमृतराज को, इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन द्वारा। छब्बीस और सत्ताईस जून 2022 को जी सेवन शिखर सम्मेलन के अड़तालीसवें संस्करण की अध्यक्षता किस देश द्वारा की जाएगी? जर्मनी के द्वारा की जाएगी। और हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जो है वो गए थे। प्रतिष्ठित इंडिया इंटरनेशनल सेंटर के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो श्याम सरन को प्रतिष्ठित इंडिया इंटरनेशनल अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। रक्षा मंत्रालय ने कितने स्थानों पर बीआरओ कैफे स्थापित करने की घोषणा की है? तो पिछहत्तर स्थानों पर बीआरओ के कैफे स्थापित किए जाएंगे। फ्रांस के पेरिस में आयोजित तीरंदाजी विश्व कप 2022 में अभिषेक वर्मा, ज्योति सुरेखा वेन्नम कंपाउंड ने मिक्स स्पर्धा में कौन सा पदक जीता है? इन्होंने यहाँ पर गोल्ड मेडल जीतकर इतिहास रचा है। और अब बारी है आज के करंट अफेयर्स, तो रहिए ना बेखबर, मिलेगी हर खबर मेरे साथ सुबह पांच। तो सुबह पांच बजे आपको इस करंट अफेयर्स पे आ जाना है। pdf के लिए आपको DCA ऐप डाउनलोड कर लेना है, अगर नहीं किया है तो डाउनलोड कर लीजिए, इंस्टॉल कर लीजिए अपने यहाँ। अंतर्राष्ट्रीय एमएसएमई सूक्ष्म लघु और मध्यम दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो एमएसएमई दिवस जैसा कि यहाँ पे दिखाई दे रहा है, थोड़ा सा चीटिंग आप कर सकते हैं कि 27 जून को मनाया जाता है। 27 जून को मनाया जाता है। एमएसएमई मतलब माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइज। इनका मेन मोटिव क्या होता है? इनका मेन मोटिव ये है कि किसी तरीके से जो बहुत ज्यादा लोग रोजगार नहीं पा पाते हैं तो उनको छोटे-छोटे जगहों पर रोजगार मिले और इस तरीके से सभी को रोजगार प्राप्त हो। एमएसएमई की परिभाषा अभी दो साल पहले बदल दी गई थी। संयुक्त राष्ट्र द्वारा हर साल 27 जून को अंतर्राष्ट्रीय एमएसएमई दिवस मनाया जाता है। 2017 में संयुक्त राष्ट्र महासभा की चौहत्तरवीं बैठक के दौरान इस दिवस के रूप में इसे घोषित किया गया था। सतत विकास लक्ष्य 8.3 और 9.3 को लागू करने के लिए सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम महत्वपूर्ण है। ये एसडीजी यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल नंबर 8 और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल नंबर 9 को लागू करते हैं, जिसमें जो आपका आठवां वाला है वो सभ्य कार्य और आर्थिक विकास पर केंद्रित है और जो नौवां वाला एसडीजी है वो नवाचार और बुनियादी ढांचे पर केंद्रित है। अभी जैसा कि मैंने आपको कई बार बताया कि जब भी एसडीजी की बात हो, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की बात हो, ये पेरिस जलवायु समझौते के दौरान अपनाए गए थे और इनका मेन मोटिव यह है कि 2023 तक किसी भी तरीके से पृथ्वी का जो टेम्परेचर है वो दो डिग्री या डेढ़ डिग्री से ऊपर ना बढ़ पाए। तो जलवायु सम्मेलन इस बार जो कॉप 26 हुआ था वो आपका कहां पर आयोजित हुआ था? इस बार आपका जो कॉप 26 आयोजित हुआ था वो आपका आयोजित हुआ था ग्लासगो में। कहां पर आयोजित हुआ था? ग्लासगो में। वो छब्बीसवां सम्मेलन था, ग्लासगो में आयोजित हुआ था। ग्लासगो कहां पर है? ये आपका स्कॉटलैंड में है। ये आपका कहां पर है? ये आपका स्कॉटलैंड में, स्कॉटलैंड में है। ठीक है, एसडीजी की बात करें तो मैंने आपको पहले भी कहा है कि एसडीजी का टेबल आपको जरूर याद होना चाहिए, उस टेबल पे मैं लेके जाऊंगा। लेकिन सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं एमएसएमई की नई परिभाषा क्या हो गई। पहले एमएसएमई की परिभाषा जो थी वो ये थी कि अगर किसी भी चीज में 25 लाख रुपए तक का इन्वेस्टमेंट है और अभी क्या किया गया, अगर वो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है और अगर वो सर्विस इंटरप्राइज है तो उसमें 10 लाख रुपए से ज्यादा का इन्वेस्टमेंट नहीं होना चाहिए, वरना उसे माइक्रो नहीं माना जाएगा, सूक्ष्म नहीं माना जाएगा। 5 करोड़ तक के इन्वेस्ट वाले, इन्वेस्टमेंट वाले मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को स्मॉल की कैटेगरी में डाला जाता था और इन्वेस्टमेंट 2 करोड़ रुपए से कम है और वो सर्विस कैटेगरी में काम करता है यानी सेवा प्रदाता है तो उसको स्मॉल के अंतर्गत डाला जाता था। मीडियम के केस में क्या होता था, 10 करोड़ रुपए का तक का इन्वेस्टमेंट और 5 करोड़ रुपए तक का सर्विस में इन्वेस्टमेंट। तो ये परिभाषा आपसे कभी भी पूछी जा सकती है। अब नई परिभाषा के अनुसार क्या हो गया है कि मैन्युफैक्चरिंग हो चाहे सर्विस हो, अगर उनका इन्वेस्टमेंट 1 करोड़ रुपए से कम है, कितने से कम है, अगर उनका इन्वेस्टमेंट 1 करोड़ रुपए से कम है या फिर टर्नओवर 5 करोड़ रुपए से कम है तो, तो उन्हें माइक्रो माना जाएगा। कितना माना जाएगा? माइक्रो। स्मॉल में 10 करोड़ रुपए से कम का इन्वेस्टमेंट होना चाहिए और 50 करोड़ रुपए का टर्नओवर होगा तो उसे स्मॉल की कैटेगरी में माना जाएगा। मीडियम की कैटेगरी में 20 करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट और सालाना टर्नओवर आपका 100 करोड़ रुपए का होना चाहिए, भले वो मैन्युफैक्चरिंग का हो या सर्विस का हो। तो ये परिभाषा आपको याद रखनी है, ये कभी भी किसी भी समय किसी भी एग्जाम में आपसे पूछी जा सकती है कि सूक्ष्म उद्योग के अंतर्गत कौन से उद्योग आते हैं, उनका इन्वेस्टमेंट क्राइटेरिया क्या होना चाहिए। तो उनका इन्वेस्टमेंट क्राइटेरिया 1 करोड़, स्मॉल में 10 करोड़ और 20 करोड़। तो 1 10 20 याद रखें, आपको याद बना रहेगा। अब एसडीजी की बात कर लेते हैं। ये आपको 17 के 17 याद होने चाहिए कि 17 नंबर पे कौन सा है, 1 नंबर पे कौन सा है, 2 नंबर पे कौन सा है, 3 नंबर पे। देखिए सबसे बड़ी समस्या गरीबी की है। अगर हम गरीबी हटा लेंगे, हमारे पास पैसे होंगे तो हम खाना खा पाएंगे, है ना, भूख मिटा पाएंगे। खाना खा पाएंगे तो उससे हमारा शरीर जो है वो अच्छा होगा, शरीर अच्छा होगा तो पढ़ने में मन लगेगा, पढ़ने में मन लगेगा तो हम महिला छोटी है पुरुष बड़ा है इस तरह की बातों पर विचार नहीं करेंगे, यानी कि हमारे अंदर जेंडर इक्वलिटी आएगी। और अगर जेंडर इक्वलिटी आएगी तो उसके बाद हम लोग साफ साफ बैठ करके पानी पिएंगे, यानी एक साथ महिला और पुरुष बैठ करके पानी पिएंगे। तो कम से कम 6 तो आप यहाँ से याद रखिए। खाना, गरीबी हट जाए, खाना मिल जाए, खाना मिल जाए तो स्वास्थ्य सही हो जाए, स्वास्थ्य सही हो जाए तो एजुकेशन पढ़ने में मन लगे, पढ़ने में मन लगे तो पढ़ा लिखा आदमी जो होता है वो महिला और पुरुष में भेदभाव नहीं करता। तो जेंडर इक्वलिटी आ जाए, जेंडर इक्वलिटी आ जाए तो बैठ में बैठ के सब लोग मिलकर पानी पिए। 6 तो ये हो गए। आज हम किसको बारे में पढ़ रहे थे? आज हम पढ़ रहे थे आठवें के बारे में। आठवें में क्या है? Decent work and economic growth. नौवें में क्या है? इंडस्ट्री इनोवेशन एंड इंफ्रास्ट्रक्चर। तो ये दोनों जो आपके हैं ये किससे जुड़े हुए हैं? ये आपके एमएसएमई से जुड़े हुए हैं। तो बाई चांस अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए या आप पीसीएस का प्रश्न लिखने जा रहे हैं या उसका उत्तर लिखने जा रहे हैं तो आप यहां पर ये पॉइंट को बहुत अच्छे से हाईलाइट कर सकते हैं। ठीक है, तो क्लीन वाटर सैनिटेशन में कौन सा है? क्लीन वाटर सैनिटेशन में 6 नंबर है। और एक और याद रखिएगा, क्लाइमेट एक्शन, जलवायु परिवर्तन या जलवायु परिवर्तन के लिए 13 नंबर जिम्मेदार है। आपको सारे याद होने चाहिए। मैं कई बार चिल्ला चुका हूं और अभी यूपी पीसीएस की जो परीक्षा हुई उसमें 4 एसडीजी लाइन से पूछे गए थे, तो पूरा याद रखेंगे और मुझे उम्मीद है कि आज ही आप इस काम को कर डालेंगे, इसको निपटा डालेंगे।
आगे बढ़ते हैं, खेलों की तरफ आपको लेके चलते हैं। लगातार खेल न्यूज देखेंगे, फिर अभी हाल ही में जो खेल के करंट अफेयर्स हैं उनको देखेंगे। आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, ये बहुत ही गलत बात है, तुरंत वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक है। डिसलाइक करने का कोई फायदा नहीं क्योंकि वो किसी को दिखाई नहीं देगा। आगे बढ़ते हैं तो भारतीय महिला डिस्कस थ्रोअर नवनी नवजीत ढिल्लो ने कजाकिस्तान के कोसानोव मेमोरियल 2022 एथलेटिक मीट में कौन सा पदक जीता है? तो इन्होंने यहां पर गोल्ड मेडल जीता है। इन्होंने कौन सा पदक जीता है? इन्होंने यहां पे गोल्ड मेडल जीता है। किसने जीता है? आपकी महिला थ्रोअर नवजीत ढिल्लो। अभी हाल ही में एक डिस्कस थ्रोअर थी, उनके ऊपर क्या लग गया था? प्रतिबंध लगा दिया गया है स्टेरॉइड के सेवन का। क्या लगा दिया गया? उनके ऊपर प्रतिबंध लगाया गया है। उनका नाम क्या है? उनका नाम है कमलप्रीत कौर। याद है ना, कमलप्रीत कौर के ऊपर अभी हाल ही में प्रतिबंध लगा दिया गया है। क्यों? क्योंकि वो स्टेरॉइड के सेवन की दोषी पाई गई थी। तो गोल्ड मेडल जीता किसने? नवजीत ढिल्लो ने। कहां जीता? कजाकिस्तान में। काहे में? डिस्कस थ्रोअर में। तो भारतीय महिला डिस्कस थ्रोअर नवजीत ढिल्लो ने 25 जून 2022 को कजाकिस्तान के अल्माटी में कोसानोव मेमोरियल, कौन सा मेमोरियल? कोसानोव मेमोरियल में एथलेटिक मीट में स्वर्ण पदक जीता है। उन्होंने छप्पन दशमलव चौबीस मीटर के प्रयास से स्वर्ण पदक जीत लिया है। करीना वासिलीवा ने छियालीस चवालीस दशमलव इकसठ मीटर और यूलियाना सुकिकना ने चालीस दशमलव अड़तालीस मीटर के साथ क्रमशः रजत और कांस्य पदक जीते हैं। ढिल्लो को 2022 राष्ट्रमंडल खेलों के लिए भारतीय एथलेटिक टीम में भी नामित किया गया है। 2022 के राष्ट्रमंडल खेल कहां पर होंगे? ये आपके बर्मिंघम में प्रस्तावित है। 2026 के कहां पर होंगे? विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया में। आगे चलते हैं, देश में तीन तरह की ट्रॉफी खेली जाती है, एक एक करके सबके बारे में बात करेंगे। पहले न्यूज पढ़ लीजिए। 26 जून 2022 को किस राज्य की रणजी क्रिकेट टीम ने अपना पहला रणजी ट्रॉफी खिताब जीत लिया है? तो पहली बार ये जो रणजी ट्रॉफी खिताब जीता है ये मध्य प्रदेश ने जीता है। किसने जीता है? मध्य प्रदेश की टीम ने रणजी ट्रॉफी खिताब जो है वो जीत लिया है। 26 जून 2022 को बेंगलुरु के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में मध्य प्रदेश ने मुंबई को हराया। आपको पता है मुंबई जो है सबसे ज्यादा रणजी ट्रॉफी जीतने वाला है, यानी कि अभी तक उसने 41 टाइटल जीते हैं रणजी ट्रॉफी के। सबसे ज्यादा किसने जीता है रणजी ट्रॉफी? रणजी ट्रॉफी जो है वो सबसे ज्यादा मुंबई ने जीता है और पहली बार मध्य प्रदेश ने इसको जीता। पहली बार किसने जीता? मध्य प्रदेश ने इसको जीता है। तो मध्य प्रदेश ने चौथी पारी में चार विकेट के नुकसान पर 108 रनों का पीछा करते हुए 108 रनों का पीछा करते हुए प्रतिष्ठित ट्रॉफी अपने नाम कर ली है। इकतालीस खिताबों के साथ मुंबई के नाम सबसे ज्यादा रणजी ट्रॉफी खिताब जीतने का रिकॉर्ड है। मुंबई ने आखिरी बार 2015-16 में यह खिताब जीता था। रणजी ट्रॉफी की बात करते हैं। रणजी ट्रॉफी का थोड़ा सा इतिहास आपको बताना चाहूंगा। रणजी ट्रॉफी जो है ये महाराजा रणजीत सिंह के नाम पर रखा गया है। रणजी ट्रॉफी, वो कभी क्रिकेट खेला करते थे। रणजी ट्रॉफी जो है ये आपका 1934-35 में शुरू हुआ। कब शुरू हुआ? 1934-35 में। वर्तमान समय में इतनी, इसमें कितनी टीमें हिस्सा लेती हैं?
वर्तमान समय में इसमें अड़तीस टीमें हिस्सा लेती हैं और जो टीम आपकी रणजी ट्रॉफी जीत जाती है, जैसे कि इस बार कौन जीत गई, मध्य प्रदेश, तो फिर मध्य प्रदेश का जो मुकाबला है वो शेष भारत के साथ किया जाएगा और इसे कप को कहा जाता है ईरानी कप। ईरानी कप किससे संबंधित है? क्रिकेट से संबंधित है। ये भी आपका उसी तरीके से खेला जाएगा। इसमें किसके किसके बीच में मुकाबला होता है? इसमें जो मुकाबला होता है वो रणजी विनर, उस साल का जो रणजी विनर होता है उसका मुकाबला किसके साथ होता है? रेस्ट ऑफ इंडिया के साथ होता है। यानी कि जो बाकी बचे भारत है उसके साथ एक टीम बनाई जाती है और उनके बीच में इसका मुकाबला किया जाता है। तो इस बार रणजी ट्रॉफी का विनर कौन है? मध्य प्रदेश। तो इस बार ईरानी कप कौन खेलेगा? इस बार ईरानी कप खेलेगा मध्य प्रदेश और rest of India. Ranji trophy 2020-21 में नहीं हुई थी। 2020-21 में क्यों नहीं हुई थी? तो सबको पता है कि 2020-21 में कोरोना चल रहा था, तो कोरोना की वजह से नहीं हुई थी। ये टेस्ट की तरीके खेली जाती है। अच्छा, वनडे में जो इसका कन्वर्जन होता है, वनडे में जो इसका मैच खेले जाते हैं वो है विजय हजारे ट्रॉफी। और अभी कुछ दिन पहले ही विजय हजारे ट्रॉफी हुई है, मतलब इसे आप रणजी विजय रणजी वनडे ट्रॉफी भी कह सकते हैं। किसे? विजय हजारे ट्रॉफी को। विजय हजारे ट्रॉफी की अगर हम बात करें तो विजय हजारे ट्रॉफी इस बार किसने जीती है? विजय हजारे ट्रॉफी इस बार हिमाचल प्रदेश ने जीती है। विजय हजारे ट्रॉफी इस बार किसने जीती है? हिमाचल प्रदेश ने जीती है। विजय हजारे ट्रॉफी इस बार किसने जीती है? विजय हजारे ट्रॉफी इस बार हिमाचल प्रदेश ने जीती है, जिसे वनडे भी कहा जाता है। इन्होंने तमिलनाडु को हराया था। इन्होंने किसको हराया था? इन्होंने तमिलनाडु को हराया था। हिमाचल प्रदेश ने तमिलनाडु को हराकर ये प्रतियोगिता पहली बार जीती है। तमिलनाडु ने विजय हजारे ट्रॉफी जो है वो पांच बार जीती है। तमिलनाडु ने अब तक विजय हजारे ट्रॉफी जो है वो पांच बार जीती है। हिमाचल प्रदेश ने पहली बार जीती है। तो आपको ध्यान रखना है कि आ, ये रणजी ट्रॉफी जो होती है टेस्ट के फॉर्मेट में होती है, मतलब इसमें चार पारियां खेली जाती हैं। और ये जो विजय हजारे ट्रॉफी होती है वनडे के फॉर्मेट में होती है, पचास ओवर के मैच होते हैं। ठीक, तो रणजी ट्रॉफी में भी अड़तीस टीमें हिस्सा लेती हैं और विजय हजारे ट्रॉफी में भी अड़तीस टीमें हिस्सा लेती हैं। तो ये एक टेस्ट चैंपियनशिप हो गई, ये एक वनडे चैंपियनशिप हो गई। इस बार किसने जीती है? हिमाचल प्रदेश ने जीती है। किसको हराया है? तमिलनाडु को हराया। रणजी ट्रॉफी किसने जीती? मध्य प्रदेश ने जीती है। रणजी ट्रॉफी 2020-21 में नहीं हुई थी। इससे पहले जो रणजी ट्रॉफी जीती थी वो आपकी जीती थी सौराष्ट्र ने, बंगाल को हराकर। इससे पहले 2019-20 में जो ट्रॉफी हुई थी, 2019-20 की रणजी ट्रॉफी किसने जीती थी? सौराष्ट्र ने जीती थी। किसने जीती थी? सौराष्ट्र ने। हो सकता है कि पुराना पूछ ले तो आप याद रखिए, सौराष्ट्र ने बंगाल को हराकर ये ट्रॉफी जीती थी। ईरानी कप आपको समझ में आ गया। रणजी ट्रॉफी में जो जीतता है वो ईरानी कप में जाके अभी खेलेगा, तो अभी मध्य प्रदेश ईरानी कप खेलने वाला है। आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं अभी हाल ही में जो स्पोर्ट्स करंट अफेयर्स रहे। स्पोर्ट्स करंट अफेयर्स की बात की जाए तो साइकिलिस्ट रोनाल्डो पहले इंडियन साइकिलिस्ट बने जिन्होंने आपका सिल्वर मेडल जीता। किसमें? एशियन चैंपियनशिप में। किसमें जीता? एशियन चैंपियनशिप में आपका सिल्वर मेडल जीता था। इसके अलावा भारत ने अभी हाल ही में दो स्थान की छलांग लगाई है फीफा इंटरनेशनल रैंकिंग में। अब भारत का जो रैंकिंग है फीफा में, यानी कि फुटबॉल टीम का, वो 104 हो गया है। अभी पहले क्या था? 106 था। नाम याद रखिएगा, सलकजन रेगजिन।
स्कलजंग रिगजिन ये पहले इंडियन माउंटेनियर बने, ये पहले भारतीय पर्वतारोही बने जिन्होंने माउंट अन्नपूर्णा को फतेह किया। माउंट अन्नपूर्णा को बिना ऑक्सीजन फतेह किया, विदाउट ऑक्सीजन फतेह करने वाले। माउंट अन्नपूर्णा तो बहुत लोगों ने फतेह की है, बट विदाउट ऑक्सीजन फतेह करने वाले, ये अभी हाल ही की न्यूज है, ये आपके पहले माउंटेनियर बने हैं, यानी पर्वतारोही बने हैं। नाम है इनका स्कलजंग रिगजिन। नाम क्या है? स्कलजंग रिगजिन। आगे सुनील छेत्री ने कमाल कर दिया है। वर्तमान समय में जितने भी आपके फुटबॉलर खेल रहे हैं, एक्टिव फुटबॉलर हैं, उसमें सुनील छेत्री जो हैं वो तीसरे सबसे हाईएस्ट स्कोरर बने हैं, जबकि ओवरऑल में ये पांचवें सबसे हाईएस्ट गोल स्कोरर गो, गोल स्कोरर है। नंबर एक पर क्रिस्टियानो रोनाल्डो है, क्रिस्टियानो रोनाल्डो है नंबर एक पर सबसे ज्यादा गोल करने वाले खिलाड़ी क्रिस्टियानो रोनाल्डो। दूसरे नंबर पर अली देई है, ईरान के अली देई दूसरे नंबर पर है, और फिर मुख्तार करके कुछ है, फिर लियोनेल मेसी है, और फिर आपके सुनील छेत्री का नंबर आता है। मुख्तार दारिन करके कुछ नाम है उनका, आ, मुख्तार दाहरी, मुख्तार दाहरी करके नाम है उनका। मुख्तार दाहरी जो है, मुख्तार दाहरी ये जो है ये आपके तीसरे नंबर के हैं। फिर आपके लियोनेल मेसी हैं जिन्होंने सर्वाधिक गोल किए हैं, लियोनेल मेसी ने लगभग 86 गोल किए हैं। फिर सुनील छेत्री का नंबर आएगा पांचवें नंबर पर। सुनील छेत्री भारतीय फुटबॉल टीम के कप्तान, इनका 84 नंबर पर चल रहा है। एक्टिव प्लेयर की बात करें तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो भी खेल रहे हैं, लियोनेल मेसी और खेल रहे हैं, सुनील छेत्री अभी खेल रहे हैं, जबकि अली दई और मुख्तार दारी जो है वो रिटायर हो चुके हैं। ओलंपिक चैंपियन नीरज चोपड़ा ने अभी हाल ही में गोल्ड मेडल जीता। कहां पर जीता? कोआर्टाने गेम्स। ये कहां पर आयोजित हो रहे थे? फिनलैंड में। तो नीरज चोपड़ा ने गोल्ड मेडल कहां पर जीता? फिनलैंड में। किसमें? क्वार्टानो गेम्स में। ठीक है, गोल्ड मेडल जीता। फीफा ने अभी हाल ही में अनाउंस किया कि भैया 2026 के जो वर्ल्ड कप है वो हम कहां पर कराएंगे? वो यूएस में कराएंगे, कनाडा में कराएंगे, मैक्सिको में कराएंगे। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट ये है कि इसमें 48 टीमें हिस्सा लेंगी। अभी तक कितनी टीमें हिस्सा लेती हैं फीफा वर्ल्ड कप में? 32 टीमें हिस्सा लेती हैं। 48 टीमें हिस्सा लेने के बावजूद भारत फीफा के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाया है। अभी देखते हैं आगे शायद कर जाए, 2026 में शायद कर जाए। नीरज चोपड़ा ने अभी हाल ही में एक नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया भाला फेंकने का, नवासी दशमलव तीस मीटर का इन्होंने भाला फेंका है। IWF international weight lifting federation youth world championship में सन्नापति गुरु नायडू, सन्नापति गुरु नायडू ने गोल्ड मेडल जीता। ठीक है, हरियाणा ने Khelo India youth game title जीता, यानी कि इस बार हरियाणा जो है वो खेलो इंडिया यूथ गेम का आयोजन भी कर रहा था और उसने इसका टाइटल भी जीत लिया। टीनेजर राहुल श्रीवास्तव, राहुल श्रीवास्तव जो है वो देश के चौहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने हैं। राहुल श्रीवास्तव अभी क्या बने हैं? चौहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने हैं। ठीक है, तो ये रही आपकी खेल से जुड़ी हुई जानकारी। अब चलते हैं आपको एक ऐसे पौधे के बारे में बताते हैं जो छोटे-छोटे कीट पतंगे खा लेता है।
ये पौधा ऐसा होता है कि आप इसे देखेंगे यहाँ पर जैसे ही कोई कीड़ा आएगा ये टप से बंद हो जाएगा और इस कीड़े को खा करके ये पोषण प्राप्त करेगा। इस पौधे का नाम क्या है? इसे मांसाहारी पौधा कहा जाता है, यूट्रिकुलेरिया फुरसेल्टा। यूट्रिकुलेरिया फुरसेल्टा पहली बार भारत में पाया गया है, यह उत्तराखंड में देखा गया है, लेकिन लगातार यह विलुप्त होने के कगार पे है। ये कहां पर पाया गया है? ये आपका उत्तराखंड में पाया गया है। ये कहां पर पाया गया है? उत्तराखंड में पाया गया है। ब्रेटरवुड जनजाति का आता है, ब्रेटरवुड कहा जाता है इसे। ब्रेटरवुड मतलब मेन इसकी फैमिली है। ब्रेटरवुड्स कोई भी अगर आपको पेड़ के आगे ब्रेटरवुड देखने को मिल जाए तो समझ लीजिएगा वो मांसाहारी पौधे हैं। कई सारे ऐसे पौधे भी होते हैं जो सांप सांप तक खा जाते हैं, तो अब सांप खा के जाता है क्या मतलब उसमें फंस जाता है तो सांप मर जाता है, तो लोग कहते हैं खा गया। तो फिलहाल उत्तराखंड जो है यहां पर पाया गया है। कौन सा पौधा पाया गया है? यूट्रिकुलेरिया पुरसेल्टा। ये देश में पहली बार ये पौधा पाया गया है। तो उत्तराखंड वन विभाग के अनुसंधान शाखा द्वारा चमोली जिले के मंडल घाटी के यूट्रिकुलेरिया फुरसेल्टा नाम का एक दुर्लभ मांसाहारी पौधा खोजा गया है। उत्तराखंड के साथ साथ पूरे पश्चिमी हिमालय क्षेत्र में यह पहली बार देखा गया है। यह खोज प्रतिष्ठित जर्नल ऑफ जापानी बॉटनी में प्रलेखित किया गया है। बॉटनी के ऊपर प्रकाशित करने वाले सभी लेखों में सबसे प्रतिष्ठित पत्रिका है जापानी बॉटनी। उत्तराखंड की बात करते हैं, देश में पहला बाल मित्र पुलिस स्टेशन, देश का पहला बाल मित्र पुलिस स्टेशन कहां पर खोला गया? देहरादून में खोला गया। इसके अलावा अमित शाह ने अभी हाल ही में घसियारी कल्याण योजना को देहरादून में लॉन्च किया। इंडिया का पहला ग्रास कंजर्वेटरी यानी कि घास संरक्षण केंद्र कहां पर खोला गया? उत्तराखंड में। स्टेट गवर्नमेंट ने अभी हाल ही में मिल्क प्राइस इंसेंटिव स्कीम शुरू की है, यानी कि दूध संवर्धन राशि शुरू की है। यानी यहां पर आप दूध बेचेंगे तो आपको पर्टिकुलर जो भी प्राइस मिलना चाहिए वो हिसाब से दिया जाएगा। इसके अलावा आस्कोट वन्य जीव अभ्यारण्य, आस्कोट वन्य जीव अभ्यारण्य जो है इसको इको सेंसिटिव जोन घोषित कर दिया गया है। इसको क्या घोषित कर दिया गया? इको सेंसिटिव जोन घोषित कर दिया गया है। सेंटर ने अभी हाल ही में मार्म मेडिकल ट्रेनिंग सेंटर जो है इस स्टेट में डेवलप किया। इसके अलावा सुराई इको टूरिज्म जोन को और काकरा क्रोकोडाइल ट्रोल ट्रेल को यहां पर इको सेंसिटिव जोन घोषित किया गया है। ये काकरा क्रोकोडाइल ट्रेल जो है इनको मतलब यहां पर मानव हस्तक्षेप जो है उसको कम किया गया है। भारत का सबसे ऊंचाई पर स्थित यानी कि 11,000 फीट पर स्थित हर्बल गार्डन चमोली डिस्ट्रिक्ट में ओपन किया गया है। यानी कि भारत में सबसे ज्यादा ऊंचाई पर स्थित हर्बल गार्डन कहां पर है? चमोली डिस्ट्रिक्ट में है। इसके अलावा भारत का पहला क्रिप्टोग्रामिक गार्डन, गार्डन, क्रिप्टोगैमिक मतलब आदिम जनजाति के पौधे जैसे शैवाल, कवक होते हैं जिनमें बीज की आवश्यकता नहीं होती, जो खुद ही उगाते हैं, कुकुरमुत्ता, तो ये सारे के सारे जो है ये देहरादून में इसके लिए गार्डन ओपन किया गया है। वंदना कटारिया को ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है state women development, women and child development department का। वंदना कटारिया को, वंदना कटारिया कौन है? हॉकी प्लेयर है। फर्स्ट स्टेट जो है जिन्होंने भूकंप अलर्ट ऐप लॉन्च किया है, फर्स्ट स्टेट जो है, फर्स्ट स्टेट जिसने भूकंप अलर्ट ऐप लॉन्च किया है आईआईटी रुड़की के सहयोग से। पहला राज्य देहरादून जो है पहला डिस्ट्रिक्ट बना जहां पे 100% साक्षरता आपको मिलेगी। भारत वाटिका हल्द्वानी में मिलेगा। उत्तराखंड सरकार ने अभी हाल ही में वात्सल्य स्कीम शुरू की थी, ये किनके लिए? जो कोविड नाइनटीन के दौरान अनाथ हुए थे। हिंदी में पढ़ लेते हैं। राज्य का पहला बाल मित्र थाना देहरादून में, अमित शाह ने देहरादून में शुरू की घरियारी कल्याण योजना। भारत का पहला घास संरक्षण केंद्र कहां पर? भारत में। राज्य सरकार ने हाल ही में दूध मूल्य प्रोत्साहन योजना कहां पर शुरू की? उत्तराखंड में। अस्कोट वन्यजीव अभयारण्य को पर्यावरण के प्रति संवेदनशील घोषित किया गया। मार्ग मेडिकल प्रशिक्षण केंद्र की स्थापना उत्तराखंड में। उनतीस दिसंबर को सुराई इको टूरिज्म जोन और काकरा क्रोकोडाइल ट्रेल का उद्घाटन किया गया। भारत के सबसे ऊंचे स्थान यानी ग्यारह हजार फीट पर हर्बल गार्डन का उद्घाटन उत्तराखंड में। भारत का पहला क्रिप्टोग्रामिक गार्डन देहरादून उत्तराखंड में। वंदना कटारिया बनी राज्य महिला अधिकारिता एवं बाल विकास विभाग की ब्रांड एम्बेसडर। भूकंप अलर्ट ऐप लॉन्च करने वाला देश का पहला राज्य आईआईटी रुड़की और देहरादून पहला जिला बना जहां सौ प्रतिशत साक्षरता है। भारत वाटिका हल्द्वानी। उत्तराखंड सरकार ने वात्सल्य योजना की घोषणा की। उत्तराखंड की बात की जाए तो दो राजधानी है, देहरादून और गैरसैंण। पुष्कर सिंह धामी वर्तमान समय में आपके प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री हैं। गुरमीत सिंह जो है वो गवर्नर है। National park Jim Corbett national park, Gangotri national park, Nanda Devi और राजाजी नेशनल पार्क है। लोकसभा में पांच सीटें हैं, राज्यसभा में तीन सीटें। डांस फॉर्म की बात करी जाए तो पांडव, झोरा, भोरतिया, मुखौटा, उछोलिया प्रमुख डांस फॉर्म है। नौ नवंबर दो हज़ार को पूर्ण राज्य का दर्जा पाया था। उत्तर प्रदेश से काट करके सत्ताईसवां राज्य बना था। टिहरी, बैगुल, बाउर प्रमुख डैम है। ट्राइब्स की बात करें थारू जनजाति, भाटिया जनजाति, जौनसारी, बोक्सा, राजी, खासा, भुइया, भुइया जनजाति, खरवार, ये आपको उत्तराखंड में देखने को मिलेगी। मांझी, कोल, ये आपको उत्तराखंड में देखने को मिलेगी। टोटल कितने जिले हैं? तेरह जिले आपको देखने को मिलेंगे। चीफ जस्टिस जो है वो रविंद्र सिंह चौहान है। अभी यहाँ पे उत्तराखंड के चीफ जस्टिस बदले गए हैं, मुझे याद नहीं है, तो यहाँ पे इसको रविंद्र सिंह चौहान मत याद करिएगा, ये बदल दिए गए हैं, ठीक है। एनिमल जो है वो मस्क डियर है, स्टेट एनिमल, कस्तूरी मृग है ना, बर्ड हिमालयन मोनल, फ्लावर जो है ब्रह्म कमल और ट्री जो है वो बुरांस। ये आपको पूरे हिमालयी राज्य में ये पेड़ देखने को मिलेगा, लाल लाल फूल इसमें लगते हैं। तो उत्तराखंड की बात हो गई। जून 2022 में भारतीय ओलंपिक संघ का कार्यवाहक अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो भाई जब से नरेंद्र ध्रुव बत्रा जो है इंडियन हॉकी में आए और उन्होंने इंडियन हॉकी को बहुत ही चरम सीमा पर पहुंचाया, इसमें कोई दो राय नहीं है। आज इंडियन हॉकी जो है वो अलग ही स्तर पर है, खासकर पुराना गौरव वापस पा रही है। नरेंद्र ध्रुव बत्रा ने उसमें आजीवन सदस्यता ग्रहण कर ली थी और उसी के दम पर उन्होंने इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के अध्यक्ष का पद भी पाया था। कई सारे लोग उनके इस काम से खुश नहीं थे, खासकर अस, असलम शेर खान। असलम शेर खान जो है ये आपके पहले नेशनल चैंपियन रह चुके हैं। वो नहीं चाहते थे कि नरेंद्र ध्रुव बत्रा जो हैं वो हॉकी में ध्यान दें या भारतीय हॉकी में जिस तरीके का उनका वर्चस्व है वो उस तरीके से बना रहे। ये आप कह सकते हैं एक तानाशाही टाइप की इनको फील होती थी। तो उन्होंने वकालत की, वक, मतलब वकील किया और दिल्ली उच्च न्यायालय में केस दायर किया। दिल्ली उच्च न्यायालय ने आदेश दिया कि नरिंदर ध्रुव बत्रा जो है वो गलत कर रहे हैं और ये नियमों के विरुद्ध है, उन्हें इस पद से हट जाना चाहिए। जब उन्हें इस पद से हटाया गया, यानी इंडियन ओलंपिक संघ से हटाया गया, तो इनके कार्यवाहक अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? अनिल खन्ना को यहाँ पे एज ए कार्यवाहक अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। कल ही हम लोग ने अपॉइंटमेंट डिस्कस किए थे, तो आज पूरा नहीं करेंगे। अनिल खन्ना को भारतीय ओलंपिक संघ का कार्यवाहक अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। दिल्ली उच्च न्यायालय ने शुक्रवार को भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष नरेंद्र बत्रा को अपने पद से तत्काल इस्तीफा देने का आदेश दिया। 25 मई को दिल्ली उच्च न्यायालय ने माना था कि हॉकी इंडिया ने राष्ट्रीय खेल संहिता का उल्लंघन किया है। अदालत ने बत्रा के आजीवन सदस्य की स्थिति को भी उस याचिका से हटा दिया था, जिसमें बताया गया था कि बत्रा द्वारा आजीवन सदस्य, सीईओ, आजीवन अध्यक्ष के पद पर एनएससीआई परिपत्र 1975 और 2001 के दिशा निर्देश के घोर उल्लंघन पर बनाए गए थे। तो कुल मिलाकर नरेंद्र बत्रा जो भी कर रहे थे वो शायद भारतीय हॉकी के लिए ठीक था, बट वो नियमों के आधार पर करेक्ट नहीं था। तो नरेंद्र ध्रुव बत्रा को यहां पर यह पद छोड़ना पड़ा है। आगे बढ़ता हूं। निम्न में से किसे केम्पागौड़ा अंतरराष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चुना गया है? केम्पागौड़ा अंतरराष्ट्रीय पुरस्कार के लिए किसे चुना गया है? तो केम्पागौड़ा अंतरराष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चुने गए हैं एस एम कृष्णा, नारायण मूर्ति और प्रकाश पादुकोण, इन सभी को चुना गया है। केम्पागौड़ा की बात की जाए तो विजयनगर साम्राज्य का एक सामंत हुआ करता था, वीर योद्धा हुआ करता था, उसके नाम पे ये अवार्ड है। और जो बेंगलुरु हवाई अड्डा है उसका नाम भी केम्पागौड़ा हवाई अड्डा किया गया है। इन्फोसिस के संस्थापक एन आर नारायण मूर्ति, कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री एस एम कृष्णा और पूर्व बैडमिंटन खिलाड़ी प्रकाश पादुकोण को इस पुरस्कार के लिए चुना गया है। कर्नाटक के मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई जून को या 27 जून को केम्पागौड़ा की 513वीं जयंती के अवसर पर विधानसभा में यह पुरस्कार देंगे। इस पुरस्कार में एक पट्टिका के साथ 5 लाख रुपए नगद पुरस्कार भी दिया जाएगा। केम्पागौड़ा विजयनगर साम्राज्य के अधीन एक सरदार था, उसने 1537 में बेंगलोर शहर को पूरी तरीके से किलाबद्ध किया था। कर्नाटक की बात करें तो स्टेट गवर्नमेंट ने अभी हाल ही में कर्नाटक में स्टेट गवर्नमेंट ने क्या किया है कि पुलिसों, पुलिस में ट्रांसजेंडरों यानी थर्ड जेंडर जो होते हैं उनके लिए आरक्षण की व्यवस्था की है और एक परसेंट का आरक्षण जो है उन्हें देना ही होगा। स्टेट गवर्नमेंट ने अभी हाल ही में अनाउंस किया कि मिलिट्री स्कूल जो है वो फ्रीडम फाइटर संगोली रायन्ना के नाम पर एक मिलिट्री स्कूल ओपन करेंगे। होयसाला टेम्पल जिनको अभी हाल ही में वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया, ये आपके कर्नाटक में ही है। और स्टेट ने अभी हाल ही में Abbava art self defence training शुरू किया है ताकि महिलाओं को सेल्फ डिफेंस की ट्रेनिंग दी जा सके, महिलाओं को कराटे दिए जा सके। तो कर्नाटक अगर आप जाइएगा तो थोड़ा ध्यान से रहिएगा। सेंट्रल गवर्नमेंट ने अभी हाल ही में डिक्लेयर किया कि अपर भद्रा प्रोजेक्ट जो है उसे नेशनल प्रोजेक्ट के तौर पर डेवलप किया जाएगा, भद्रा नदी पर बना हुआ है। स्टेट गवर्नमेंट ने अभी हाल ही में अनाउंस किया कि विनय समरस्य योजना, विनय समरस्य योजना ये छुआछूत के खिलाफ एक योजना है। एक विनय नाम का बालक था, उसको मंदिर में घुसने से रोक दिया गया था और इस वजह से वहां पे काफी सारा एक सामुदायिक जो है वो सौहार्द बिगड़ा था और इस वजह से इस योजना को सरकार लेकर के आई थी। वीमेन एट वर्क कर्नाटक, नन्ना साले नन्ना कोडुगे ऐप यानी कि मेरा स्कूल और मेरा विकास ऐप नाम ये कर्नाटक में लॉन्च किया गया है। कर्नाटक ने अभी हाल ही में ट्रांसजेंडरों को पुलिस में रिजर्वेशन दिया, हम लोग कर चुके। कर्नाटक ने अभी हाल ही में फ्लावर प्रोसेसिंग सेंटर यानी कि फूल प्रसंस्करण केंद्र कहां पर बनाया जा रहा है? देश का पहला फूल प्रसंस्करण केंद्र जो है ये कर्नाटक में डेवलप किया जा रहा है। और 1600 टन जो है वो आपका लिथियम आयन रिजर्व जो है कर्नाटक के मंड्या जिले में मिला था। कर्नाटक में अभी हाल ही में विजयनगर जिले को बनाया गया है। अब कर्नाटक में आपके टोटल 31 डिस्ट्रिक्ट हो गए हैं, जो सबसे नया जिला है जो है वो विजयनगर है। कैपिटल सिटी बेंगलुरु है, बसवराज बोम्मई चीफ मिनिस्टर है, टीसी गहलोत यानी थावरचंद गहलोत आपके गवर्नर है। स्टेट एनिमल है इंडियन एलिफेंट, स्टेट बर्ड है इंडियन रोलर और स्टेट ट्री है इंडियन सैंडलवुड यानी कि भारतीय चंदन। डांस फॉर्म डोलू, कुनिता, सन्नाटा, परिजात, टोटतास, यक्षगान। यक्षगान कहाँ का डांस फॉर्म है? कर्नाटक का, पकड़ के रखिएगा इसको। और स्टेट फ्लावर है निम्फो नीलम्बो यानी लोटस, कमल जो है वो स्टेट फ्लावर है। स्टेटहुड डे एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को पूर्ण राज्य का दर्जा पाया। लोकसभा में 28 सीटें हैं, राज्यसभा में 12 सीटें हैं और टोटल 31 जिले आपको कर्नाटक में देखने को मिलेंगे। जून 2022 में वाणिज्य भवन और निर्यात पोर्टल का उद्घाटन किसने किया है? ये क्या है? वो एक वाणिज्य भवन का उद्घाटन हुआ है और एक निर्यात पोर्टल का उद्घाटन हुआ है। इंपॉर्टेंट रहेगा निर्यात का फुल फॉर्म। तो ये किसने किया है? ये हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसका उद्घाटन किया है। और आपको समझना है कि जून 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वाणिज्य भवन का उद्घाटन किया। उन्होंने विकासशील राष्ट्र से विकसित भारत में परिवर्तन के निर्यात द्वारा निभाई गई महत्वपूर्ण भूमिका पर प्रकाश डाला। इस अवसर पर निर्यात, इसका फुल फॉर्म याद रखिए, national import export record for yearly analysis of trade, यानी ये एक ऐसा पोर्टल है जिसके जरिए वन स्टॉप प्लेटफॉर्म में आपको मिल जाएंगे। जितना भी एक्सपोर्ट हो रहा है, जितना भी इंपोर्ट हो रहा है, उसको लेकर के सारी व्यवस्थाएं आपको इसके अंदर देखने को मिलेंगी। तो ये निर्यात पोर्टल का लॉन्च किसने किया? हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। जीई स्टीम पावर ने भारत में तीन परमाणु भाप टरबाइनों की आपूर्ति के लिए किस कंपनी के साथ समझौता किया है? तो ये समझौता जो है ये भेल के साथ हुआ है। किसके साथ हुआ है? भेल के साथ। अच्छा, भेल से याद आया मुझे, अभी हाल ही में भेल ने भारतीय रेलवे का, भेल ने क्या किया है? भारतीय रेलवे का पहला सोलर स्टेशन डेवलप किया है। भारतीय रेलवे का पहला सोलर पावर स्टेशन डेवलप किया है। भारतीय रेलवे का पहला सोलर पावर स्टेशन डेवलप किया है। ये सोलर पावर स्टेशन कहां पर बनाया गया है? कुछ आइडिया लगाइए, दिमाग भिड़ाइए अपना, सोचिए सोचिए, कुछ याद आएगा आपको। तो ये इन्होंने किया है बीना में, बीना मध्य प्रदेश में। ये इन्होंने कहां पर किया है? बीना मध्य प्रदेश में किया है। ये इन्होंने कहां पर किया है? बीना मध्य प्रदेश में। ठीक है, एनटीपीसी के लिमिटेड सेल, सेल की अध्यक्ष तो सोमा मंडल हो गई। सेल की अध्यक्ष कौन हो गई? सोमा मंडल। ओएनजीसी के अध्यक्ष कौन है? ओएनजीसी के अध्यक्ष अलका मित्तल। ओएनजीसी की अध्यक्ष कौन है? अलका मित्तल। चेयरपर्सन बोले तो अलका मित्तल। एनटीपीसी के बताएंगे गुरदीप सिंह। एनटीपीसी के गुरदीप सिंह। एनटीपीसी के कौन है? गुरदीप सिंह। एनटीपीसी के अध्यक्ष कौन है वर्तमान समय में? गुरदीप सिंह। और भेल के अध्यक्ष कौन है? भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड के। तो भेल के अध्यक्ष जल्दी फटाफट से बताइए सोच के।
नलिन सिंह। भेल के अध्यक्ष कौन है? नलिन सिंह। नलिन सिंह जो है वो भेल के नए चेयरमैन है। ठीक है, तो भेल का ये वाला याद रखिएगा, भारतीय रेलवे का पहला सोलर पावर स्टेशन कहां पर? बीना, मध्य प्रदेश में डेवलप किया गया। जीई स्टीम पावर ने तीन परमाणु भाप टरबाइनों की आपूर्ति के लिए भेल के साथ हाथ मिलाया है और ये जो समझौता है वो एक सौ पैंसठ मिलियन डॉलर का है। कितने का है? एक सौ पैंसठ मिलियन डॉलर का। दो हज़ार अठारह में जीई और भेल ने सात सौ मेगावाट के परमाणु भाप टरबाइनों के निर्माण के लिए एक समझौते पर भी हस्ताक्षर किए थे। जीई इन परमाणु भाप टरबाइनों के निर्माण के लिए गुजरात के साणंद स्थित अपने संयंत्र में इसका निर्माण करेगी। तो जीई इसका निर्माण करने वाली है। जीई वही है जैसे ऐसा देख, ऐसा आपने देखा होगा, जीई ऐसा साइन बनता है। भारत में कुल कितने न्यूक्लियर पावर स्टेशन है, ये अभी हाल ही में एनटीपीसी सीबीटी टू परीक्षा में पूछा गया था। तो भारत में कुल सात न्यूक्लियर पावर स्टेशन है और वो सारे के सारे यहाँ पर है। वर्तमान समय में भारत का जो सबसे बड़ा पावर स्टेशन है वो काकरापार तमिलनाडु में है। वो कहां पर है? काकरापार तमिलनाडु, उन्नीस सौ काकरापार गुजरात नहीं, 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 तमिलनाडु वाला कालपक्कम, कालपक्कम, सॉरी काकरापार निकल रहा था, कालपक्कम जो है इसकी स्थिति अभी बढ़ती चली जा रही है और ये बन जाएगा। नहीं, मैं बिल्कुल गलत बता रहा हूं, मैं सही बताऊं तो कुडनकुलम है, मेरे दिमाग में ये दिमाग में आ ही नहीं रहा था। कुडनकुलम जो है इसकी मेगावाट क्षमता सबसे ज्यादा है। कुडनकुलम जो है तमिलनाडु, तमिलनाडु याद आ रहा था लेकिन नाम में मैं कंफ्यूज हो रहा था। कुडनकुलम जो है वो आपका सबसे बड़ा परमाणु रिएक्टर है। भारत में अगर हम बात करें तो वर्तमान समय में बाईस न्यूक्लियर पावर रिएक्टर काम कर रहे हैं। ये परमाणु पावर प्लांट है, न्यूक्लियर पावर प्लांट है। भारत में कुल बाईस न्यूक्लियर पावर रिएक्टर है। न्यूक्लियर पावर रिएक्टर, रिएक्टर परमाणु प्लांट के अंदर, यानी कि जो परमाणु न्यूक्लियर पावर प्लांट होते हैं उनके अंदर रिएक्टर होते हैं और रिएक्टर के जरिए ही ऊर्जा का उत्पादन होता है। बाईस रिएक्टर हैं, ये आपके सात राज्यों में है केवल। कितने राज्यों में है? सात राज्य ऐसे हैं जहां पर न्यूक्लियर पावर रिएक्टर काम कर रहे हैं, जिसमें से अठारह हैवी वाटर हैं और चार आपके लाइट वाटर रिएक्टर हैं। छह हजार सात सौ अस्सी मेगावाट कुल उत्पादन क्षमता भारत की कितनी है न्यूक्लियर पावर से? छह हजार सात सौ अस्सी मेगावाट। छह हजार सात सौ अस्सी मेगावाट जो है वो न्यूक्लियर पावर प्रोडक्शन भारत वर्तमान समय में कर पा रहा है। आगे कौन सा संगठन चौदह से सत्रह जुलाई के बीच अपनी पहली ओपन टू ऑल हैकाथन श्रृंखला का आयोजन करेगा? हैकाथन क्या होता है? हैकाथन एक ऐसी प्रतियोगिता होती है जिसमें विशेषकर computer programmer, designer, graphic designer ये सब मिलकर के किसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन ढूंढते हैं। एनएचए की अगर हम बात करें तो एनएचए का डेवलपमेंट अभी हाल ही में किया गया है और इसे प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना को लागू करने के लिए किया गया है। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना जिसे मोदी केयर योजना के नाम से भी जाना जाता है, ये पूरे विश्व की सबसे बड़ी बीमा योजना है, विश्व की सबसे बड़ी बीमा योजना है। इसे प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत योजना भी कहा जाता है और इस योजना के अंतर्गत जो भी परिवार आयुष्मान कार्ड लेता है उसे पांच लाख रुपए तक का कैशलेस इलाज या बीमा कवर उपलब्ध कराया जाता है। तो ये जो है आपका नेशनल हेल्थ अथॉरिटी जो है वो इस हैकाथॉन को शुरू करेगा और इसमें प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना को किस तरीके से लागू किया जाए उस पर बातचीत की जाएगी, उसका सोल्यूशन यहाँ पर ढूंढा जाएगा कि किस तरीके से यहाँ पर स्वास्थ्य स्टार्टअप को आपस में कनेक्ट किया जाए। तो नेशनल हेल्थ अथॉरिटी याद रखिएगा। नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के वर्तमान समय में हेड कौन है? Doctor R S Sharma. Doctor R S Sharma. पूरे देश में आयुष्मान भारत योजना को लागू करने का श्रेय भी इन्हीं को जा रहा है। इसके अलावा पूरे देश में कोविड नाइन्टीन का जो वैक्सीन हुआ, वैक्सीनेशन हुआ, यानी कि जो आपका टीका आपको जो लगा है उसके पीछे जो साइनिंग अथॉरिटी थी, उसके पीछे जो पावरफुल अथॉरिटी थी, वो ये डॉक्टर आर एस शर्मा ही थे। ये नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के से संबंधित है। जून 2022 में किसने राष्ट्रीय लघु उद्योग निगम लिमिटेड के अध्यक्ष के और प्रबंध निदेशक के रूप में पदभार ग्रहण किया है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा आपका पी उदय कुमार, क्योंकि डॉक्टर सुमन बेरी जो है वो नीति आयोग के उपाध्यक्ष हैं। डॉक्टर सुमन बेरी क्या है? नीति आयोग के उपाध्यक्ष हैं। डॉक्टर मनोज सोनी जो है ये आपके यूपीएससी के चेयरमैन बनाए गए हैं। ये राइट आंसर पी उदय कुमार। और ये है अमजद एहतसम सईद, इनको अभी हाल ही में उच्च न्यायालय भेजा गया है। किस उच्च न्यायालय में भेजा गया है? इनको अभी हाल ही में हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय में भेजा गया है। किस उच्च न्यायालय में भेजा गया? हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय में इनको भेजा गया। ठीक है, अमजद एहतम सईद। तो पी उदय कुमार ने एनएसआईसी के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में कार्यभार ग्रहण कर लिया है। वे वर्तमान में एनएसआईसी के निदेशक योजना और विपणन है। उन्होंने 20 जून 2022 से कार्यभार ग्रहण किया है। उन्होंने राष्ट्रीय लघु उद्योग निगम लिमिटेड एमएसएमई के अंतर्गत काम करने वाला एक सरकारी उद्यम है और वह एनएसआईसी के वेंचर कैपिटल और फंड लिमिटेड के अध्यक्ष भी होंगे। तो ये एनएसआईसी नेशनल एनएसआईसी के उसमें एनएसआईसी के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में पी उदय कुमार ने पदभार ग्रहण कर लिया है। एनएसआईसी निदेशक योजना के विपणन के भी वो काम वो संभालेंगे, यानी प्लानिंग एंड मार्केटिंग के भी वो डिपार्टमेंट के हेड रहेंगे। National small industries corporation, national smart small industries corporation, ठीक है, ये एमएसएमई के अंतर्गत काम करता है। तो इसके हेड कौन बनाए गए? पी उदय कुमार। अब बारी है आज के वन लाइनर की। आज के वन लाइनर में अंतरराष्ट्रीय एमएसएमई दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाते हैं? 27 जून को। भारतीय महिला डिस्कस थ्रोअर नवजीत ढिल्लों ने कजाकिस्तान के कोसानोव मेमोरियल 2022 में एथलेटिक्स मीट में कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण पदक। 26 जून 2022 को किस राज्य के रणजी क्रिकेट टीम ने अपना पहला रणजी खिताब जीता? मध्य प्रदेश ने। जून 2022 में किस राज्य ने यूट्रिकुलेरिया फुरसुलेटा नामक दुर्लभ दुर्लभ पौधे की खोज की गई है? उत्तराखंड में। आईएओ आईओए भारतीय ओलंपिक संघ का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? अनिल खन्ना को। टाटा पावर सोलर सिस्टम ने कहां पर भारत की सबसे बड़ी तैरती सौर सौर परियोजना का परिचालन शुरू किया है? केरल। निम्न में से किसे कैंपागोडा अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चुना गया है? एस एम कृष्णा, नारायण मूर्ति और प्रकाश पादुकोण।
जून 2022 में वाणिज्य भवन और निर्यात पोर्टल का उद्घाटन किसने किया है? नरेंद्र मोदी जी ने। और जीई स्टीम पावर ने भारत में तीन परमाणु भाप टर्बाइनों की आपूर्ति के लिए किस कंपनी के साथ समझौता किया है? भेल। कौन सा संगठन 14 से 17 जुलाई 2022 तक अपनी पहली ओपन टू ऑल हैकाथन श्रृंखला में मेजबानी करने के लिए तैयार है? राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण एनएचए। जून 2022 में किसने राष्ट्रीय लघु उद्योग निगम लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में कार्यभार ग्रहण किया है? पी उदय कुमार ने। अंग्रेजी में आप देख लीजिए, स्क्रीनशॉट लेना और ले लीजिए। अब बारी है आजकल के प्रश्न की। तो मैंने आपसे पूछा था कि ये जो हिमाचल में बौद्ध संस्कृति द्वारा जो डांस किया जाता है वो कौन सा डांस है? तो उसका नाम है छाम। इसमें मुखौटा लगा के लोग डांस करते हैं। छाम नृत्य बौद्ध भिक्षुओं द्वारा किया जाने वाला शानदार नृत्य है, जिसे लामा के नाम से भी जाना जाता है, जो धार्मिक और अन्य त्योहारों के दौरान मठों के प्रांगण में उत्सव के एक भाग के रूप में किया जाता है। नृत्य कलाकारों के विस्तृत मुखौटे, टोपी और पोशाक के लिए जाना जाता है और हिमाचल प्रदेश के तिब्बती बस्ती क्षेत्र जैसे लाहौल, स्पीति, लद्दाख, किन्नौर में बहुत लोकप्रिय है। इस शानदार डांस शो को देखने के लिए ग्रामीण इकट्ठा होते हैं, जिसे शैतान नृत्य के नाम से भी जाना जाता है। Thank you दीक्षा। आज का प्रश्न है, कार्नोटाइट निम्नलिखित में से किस धातु का खनिज है? आपको यह बताना है किस धातु का खनिज है। तो that is lead, uranium, aluminium and iron. यहां पर लेड कर लीजिएगा, लेड मतलब सीसा। ठीक, इस प्रश्न का उत्तर आपको वीडियो के कमेंट सेक्शन पर देना है। देखते बहुत सारे लोग हो, लाइक भी बहुत सारे लोग करते हो, कमेंट भी बहुत सारे लोग किया करो, कम से कम सौ डेढ़ सौ कमेंट होंगे, वीडियो का रिकमेंडेशन होगा, कुछ भी लिख सकते हो। फिलहाल आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you so much, bye bye, take care. ध्यान रखिएगा, डीसी ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा, संपूर्ण रीजनिंग बैच ज्वाइन कर लीजिएगा, दो अर्जी है मेरी वो पूरी कर दीजिएगा। चलिए आज के लिए इतना ही। Thank you so much, bye bye, take care, ध्यान रखिएगा। सब कुछ ठीक था, बाय।